नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ ShailendraPandey. मानव के जीवन में बहुत सारी घटनाएं घटती रहती हैं। कभी प्रेम होता है, कभी लगाव होता है, कभी रिश्ते मजबूत होते हैं, कभी दुख, कभी सुख। और इन्हीं घटनाओं में एक बड़ी घटना है धोखा। न चाहते हुए भी बहुत बार ऐसा होता है कि व्यक्ति धोखे का शिकार हो जाता है। आखिर धोखे के पीछे कौन से ग्रह होते हैं और किन स्थितियों में किस तरीके का धोखा मिलता है, आज इस पर बात करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे धोखे से सावधान रहिए इस बारे में। बात करेंगे धोखे के पीछे ग्रहों की चाल क्या है इसके बारे में, और धोखे से अगर बचना है तो कौन से उपाय किए जाएं जिससे धोखे से आप बच सकें। तो धोखा जिंदगी में मिलता भी है और लोगों को आप देते भी हैं। दोनों ही बातें ज्योतिष के लिहाज से अहम हैं, महत्वपूर्ण हैं। धोखे की पूरी स्थिति को समझने की कोशिश करेंगे कि धोखा देते कब हैं, धोखा पाते कब हैं, ये तमाम गणनाएं क्या हैं। सबसे पहले जानते हैं कि धोखे के पीछे आखिर कौन से ग्रह होते हैं, धोखे का ग्रहों से आखिर क्या संबंध है। देखिए, धोखा जो है वो कुंडली के छठवें, सातवें और आठवें भाव से संबंध रखता है। छठवां, सतवां और आठवां खाना जो कुंडली का होता है वो डायरेक्टली धोखे से जुड़ा हुआ होता है। धोखे के पीछे जो ग्रह सबसे ज्यादा प्रबल रूप से होता है उसे कहते हैं राहु। राहु का मतलब ये धोखा करने वाला, क्योंकि अगर आपने पुराण की कहानी सुनी हो तो एक राक्षस ने धोखा करके अपना रूप बना लिया था देवताओं का, यानी धोखे की शुरुआत वहीं से हुई थी। राहु धोखे के पीछे सबसे बड़ा ग्रह होता है। इसके अलावा खराब चंद्रमा और खराब बुध भी धोखा देते हैं। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा काफी खराब है या आपका बुध काफी खराब है तो आप धोखा देंगे और धोखा खाएंगे, इसकी संभावना बनती है। जिनकी कुंडलियों में चंद्रमा, बुध या बृहस्पति कमजोर होते हैं उन्हें धोखा मिल जाता है। चंद्रमा कमजोर होगा, रिश्तों में धोखा मिलेगा। बुध कमजोर होगा, धन का धोखा मिलेगा। बृहस्पति कमजोर होगा, कदम कदम पर धोखा मिलेगा। जिंदगी में आप एक कदम आगे चलेंगे, दो कदम पे धोखा आपको मिलता रहेगा। अगर कुंडली में बृहस्पति मजबूत हो या शुक्र मजबूत हो तो व्यक्ति की धोखे से रक्षा हो जाती है, व्यक्ति धोखे से बच जाता है।